अभी तक तो आपको पता ही होगा कि भाई PUBG में आ चुके हैं Ultra HD graphics, और यहां पर कई सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने Ultra HD graphics में गेम खेल भी ली होगी। बट यहां पर दुख भरी बात यह है कि कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक Ultra HD graphics set करके गेम को नहीं खेली है। यहां पर मैं बात कर रहा हूं PUBG के बारे में। तो PUBG में जो Ultra HD graphics है ना भाई, कतई जहर ग्राफिक्स है। ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो बनाए हैं और भी कई सारे ग्राफिक्स को लेकर वीडियो बनाए हैं। सभी वीडियो की ऐप की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक करें। फिलहाल हम यहां पर बात करने वाले हैं भाई Ultra HD graphics के बारे में कि कैसे हम इस ग्राफिक्स को किसी भी फोन में खेल सकते हैं या फिर मैं कहूं कि सेट कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं, पा सकते हैं। तो भाई आज का ये वीडियो है खास तौर पर Ultra HD graphics पर। तो अगर आप PUBG game खेल रहे हैं और अगर आपका स्मार्टफोन Ultra HD graphics को सपोर्ट नहीं कर रहा है या फिर लिखा हुआ आ रहा है कि बेहद जल्द आपके स्मार्टफोन के लिए Ultra HD graphics को अनलॉक कर दिया जाएगा, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि मेरे पास है यहां पर OnePlus 6, ठीक है। इस फोन में Ultra HD graphics support नहीं कर रहा है भाई, OnePlus 6 है, इसमें भी Ultra HD graphics support नहीं कर रहा है। जब भी मैं गेम खेल रहा हूं, Ultra HD पर क्लिक कर रहा हूं, तो ये कह रहा है मुझे कि भाई आपके स्मार्टफोन के लिए बेहद ही जल्द ये ग्राफिक्स आ जाएंगे। बट भाई अभी खेलनी है गेम, अभी मुझे Ultra HD में गेम खेलनी है, क्या करूं? तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको भी कोई दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है। बस आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप PUBG game को Ultra HD graphics में खेल सकते हैं, वो भी अभी। तो बिना टाइम का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. सबसे पहले तो आप एक बात जान लीजिए कि अगर आपका स्मार्ट पहले से ही लूल है, मतलब उसमें बेहद ही कम रैम है, वैसे ही PUBG normal graphics पर भी रुक रुक के चल रही है, तो भाई आप Ultra HD graphics का सपना ना देखें, क्योंकि अगर आपने Ultra HD graphics किए तो मुझे नहीं लगता कि आपकी गेम प्रॉपरली फिर चलेगी। बट अगर आपका स्मार्टफोन ठीक ठाक है, 4 GB से ऊपर की रैम है या फिर मिनिमम 4 GB RAM है, सही सही गेम चल जाती है, तो आप इस सेटिंग को ट्राई जो है वो कर सकते हैं। और एक बात भी जान लीजिए कि ये जो ग्राफिक्स वाला फीचर है ये उन सभी स्मार्टफोन में जो है वो अनलॉक हो चुका है या फिर इनेबल हो चुका है जिन स्मार्टफोन में बेहद ही तगड़ा वाला, मतलब एकदम हाई CPU लगा हुआ है, जैसे कि स्नैपड्रैगन 855, 865 या फिर इससे भी ऊपर का कोई प्रोसेसर है, तो उन सभी स्मार्टफोन में ये फीचर्स अनलॉक हो चुका है, इनेबल हो चुका है। बट हो सकता है कि आपके भी स्मार्टफोन में ऑलरेडी अनलॉक हो चुका हुआ है। अगर हुआ है ऐसा भाई तो आप बताओ यार प्लीज कमेंट करके कि आप कौन सा स्मार्टफोन यूज करें जिसमें Ultra HD graphics वाला फीचर्स अनलॉक हो चुका है, ताकि लोगों को तो पता चले भाई कि आपका स्मार्टफोन कितना तगड़ा है। खैर काफी गुफ्तगू हो चुकी है, अब हम बात करते हैं सीधे पॉइंट की। तो यहां पर आपको सबसे पहले एक ऐप जो है वो इंस्टॉल करनी होगी और इस ऐप की लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप उस ऐप को इंस्टॉल भी कर सकते हैं। और ऑलरेडी मैंने PUBG graphics को लेकर कई सारे वीडियोस बनाए, तो सभी वीडियो की लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक करना। तो सिंपल है, जैसे आप इस ऐप को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि कैसा आपको यहां पर सेटिंग करना होगा, किन फीचर्स का आपको ध्यान रखना है।
तो जैसे आप इस ऐप को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको कई सारे सेटिंग जो है देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए एक एक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो आप यहाँ पर ग्राफिक्स क्वालिटी पर क्लिक करें और यहाँ पर Ultra HD जो है वो सिलेक्ट कर लें। इसके बाद बारी आती है रेजोल्यूशन की। तो अगर आपका डिवाइस थोड़ा सा अच्छा है तो आप यहाँ पर अल्ट्रा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बट मैं आपसे कहूँगा कि आप हाई सिलेक्ट कर लें। अगर आप चाहो तो मीडियम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद बारी आती है यहाँ पर स्टाइल की, यानी कि कलर स्टाइल। तो आप यहाँ पर कलरफुल जो है वो सिलेक्ट कर लें। इसके बाद आपको यहाँ पर फ्रेम रेट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप 60 FPS यानी कि 60 फ्रेम रेट को सिलेक्ट कर लें। इसके बाद यहाँ पर लाइट इफेक्ट की बारी आती है, तो यहाँ पर आप मीडियम कर सकते हैं, अगर आपको हाई करनी है तो कर सकते हैं। और अगर हम बात करें साउंड की तो यहाँ पर आप हाई सिलेक्ट कर लें। अब देखिए और भी कई सारे इसमें सेटिंग है, अगर आप सभी को हाई कर देंगे तो हो सकता है कि गेम जो है वो काफ़ी लैग करेगी। तो यहाँ पर मे भी पॉसिबल है तो आप मीडियम ही सिलेक्ट करें। जैसे कि अगर मैं बात करूँ शैडो क्वालिटी की तो आप यहाँ पर मीडियम सिलेक्ट कर लें, बाकी का सब कुछ रहने दें जैसा है वैसा। अगर लग रहा है तो आप थोड़ा सा लो कर सकते हैं। और एक बात का ध्यान रखें कि यहाँ पर जो ग्लोबल वर्जन है ना, वो अभी जो हमारा PUBG का वर्जन है उसी को ही सिलेक्ट करें। अप्लाई पर क्लिक करें। क्लिक करते ही एक ऐड जो है वो आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर रन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सीधी आपकी PUBG game start हो जाएगी। तो चलिए अब हम जाकर चेक भी कर लेते हैं। तो सिंपल हम जाएंगे सेटिंग में, जाएंगे ग्राफिक्स में और बूम, आप देख सकते हैं यहाँ पर Ultra HD वाला फीचर्स इनेबल हो चुका है। बट एक बात का ध्यान देना है कि अगर आपने इसे एक बार इनेबल कर दिया, इसके बाद अगर आप अभी यहाँ पर HD या फिर HDR पे जाएंगे तो Ultra HD वाला फीचर फिर से ब्लॉक हो जाएगा। तो इसका आपको खास ध्यान रखना है। एक बार आपने इसे इनेबल कर लिया, इसके बाद गेम खेलना स्टार्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं गेम को स्टार्ट कर देता हूँ। तो गेम जो यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है और आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ, बोले तो मक्खन की तरह ये गेम चल रही है। हालांकि एक बात का आपको ध्यान रखना है कि Ultra HD पर आप 60 FPS पर गेम को नहीं खेल सकते, बट फिर भी मुझे लग रहा है कि गेम काफ़ी स्मूथ है। यहाँ पर एक बार मैं फिर से आपको ग्राफिक्स जो है वो दिखा देता हूँ। तो अभी भी आप देख सकते हैं Ultra HD जो है मैंने सेलेक्ट करके रखा हुआ है और भाई ग्राफिक्स Ultra HD में गजब है यार, काफ़ी कमाल के ग्राफिक्स है। तो इसी ऐप की मदद से आप Ultra HD select कर सकते हैं या फिर दूसरी भी कई सारी ऐप है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं, बट फिलहाल ये ऐप जो है वो काफ़ी अच्छे से काम करती है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको इस ऐप के बारे में बताया जाए। अब रही बात बैन की, तो देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि इस तरह के ग्राफिक्स चेंज करने से आपका आईडी बैन नहीं होगा। सारे प्रूफ मैंने दिए हुए हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो आप चेक कर लेना डिस्क्रिप्शन को एक बार, वहाँ पर आपको हर सवाल के जवाब मिल जाएंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी PUBG friend को, ताकि उन्हें भी इस अल्ट्रा सेटिंग के बारे में पता चल जाए, वो भी PUBG game को Ultra HD में खेल पाए। और अगर आगे भी आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सिंपल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, मेरी एक और गेमिंग चैनल है जहाँ पर मैं लाइव स्ट्रीम करता रहता हूँ। तो अगर आपको लाइव स्ट्रीम देखना पसंद है, नई नई गेम का लाइव स्ट्रीम देखना पसंद है, तो आप मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।